अच्छा Nandi साहब, एक सवाल है कि आप भी उद्यमी हैं, पैसे का मामला पूरा जानते हैं <laughs> और चुनाव में कैसा पैसा खर्च किया जाता है ये भी आप जानते हैं, पूरा हुनर भी।
जी, एक सवाल विनेश का भी।
तो IT raid जो पड़ा है अभी, ये क्या है? चुनाव से पहले ही क्यों? अब सीबीआई और ईडी भी?
देखिए, तमाम एजेंसियां अपने अपने हिसाब से काम करती हैं और सर्विलांस में सारी चीज़ें लगी होती हैं। सर्विलांस में जब लगी होती तो कोई भी बिजनेसमैन या कोई भी व्यापारी या कोई भी इनलीगल जब ट्रांजैक्शन होता है तो वो सर्विलांस में पकड़ा जाता है। कोई ना कोई इन्होंने घपलेबाजी या ट्रांजैक्शन किया होगा, इस समय किया होगा, इसी समय पकड़े गए और पकड़े गए तो वो तमाम इस तरह से छाती पीट के रो रहे हैं।
टाइम बड़ा सही रहता है एकदम, उसी समय वो एक्टिवेट भी होती हैं, उसी समय लगता है फीता का, काटते हैं उनको, कहते हैं जाओ आगे बढ़ो।
आ, नहीं नहीं, वो शोर मचा या शोर मचाने की बात है। बाकी देखिए, जो भी एजेंसियां हैं, चाहे ईडी हो चाहे IT हो, वो समय समय पर कार्रवाई करती है।
अखिलेश यादव कह रहे हैं कि देखिए वो तो छोटे दलों के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ रहे हैं और भाजपा, ईडी, सीबीआई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग, इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसका भी कर सकते हैं।
देखिए, हमारा गठबंधन इस प्रदेश के आम जनमानस से है, इस प्रदेश के शांति पसंद लोगों से है, इस प्रदेश इस प्रदेश में जो राष्ट्रभक्त लोग हैं, जो राष्ट्र को चाहते हैं, राष्ट्र की तरक्की चाहते हैं, देश की तरक्की चाहते हैं, उन लोगों से है। और ये आ, इस तरह की बातें कर करके
नहीं तो बात यह है ना, जब सीबीआई, ईडी, इनकम टैक्स आती है, जैसे बंगाल में आई थी, तो लोग मानते हैं कि जब इनके पास सारे हथियार खत्म हो जाते हैं तो ये अपने हथियार ये छोड़ते हैं।
जी।
इसका मतलब हतोत्साहित हो गई है क्या भाजपा?
हतोत्साहित तो पूरा विपक्ष है। आप देखिए, 2014 के बाद अगर आप Uttar pradesh का ही रुझान देखेंगे, 2014 के बाद 2014 में जब प्रचंड बहुमत दे करके Uttar pradesh की जनता ने तिहत्तर सीटें भारतीय जनता पार्टी को देने का काम किया। उसके बाद लगातार जब प्रधानमंत्री मोदी जी ने इस देश के जनमानस के लिए काम किया, 130 करोड़ लोगों के लिए काम किया, तो 2017 में Uttar pradesh में प्रचंड बहुमत, एक जैसे विधानसभा ऐसी गोल विधानसभा है, हैप्पी बर्थडे का एक केक काटिए, केक की स्लाइस में सपा बसपा और कांग्रेस है।
जी।
तो ये जो आम जनमानस के लिए प्रधानमंत्री जी ने काम किया, तो 2017 में Uttar pradesh में प्रचंड बहुमत की सरकार बनी और प्रचंड बहुमत की सरकार बनी तो हमारे पार्टी के शीर्ष नेतृत्व, हमारे पार्टी के सर्वोच्च नेतागण ने, उनके एक निर्णय ने इस प्रदेश की तकदीर और तस्वीर दोनों को बदलने का काम किया।
जी, ठीक है, मेरे साथ मनीष जी।
इस जाति धर्म मजहब के भेदभाव से निकालने का काम किया। समाजवादी पार्टी की सरकार में जो यादव होता था उससे भी बोलते थे दस लाख रुपए दो तब पुलिस की नौकरी लगेगी।
सवाल सियासत को लेकर है, क्योंकि चुनाव अब एकदम नजदीक आ चुके हैं। सवाल यह है कि आप पर क्यों कांग्रेस इस तरीके के आरोप लगाती है, क्यों राहुल गांधी ऐसे कह देते हैं कि हम हिंदू हैं, हिंदुत्ववादी नहीं?
अब देखिए, जो लोग रोज़ा इफ्तार की पार्टी तो करने में गर्व महसूस करते थे, मज़ार पे जाके चादर चढ़ाने में गर्व महसूस करते थे और कलाई नारा घर में पूजा करके पहनते भी थे तो या तो काट के गमले में डाल देते थे या तो छिपा करके रहते थे। आज उनको जनेऊ दिखाने की ज़रूरत पड़ रही है। तो निश्चित रूप से वो जो इस तरह का बयान है वो इसी मानसिकता को ध्यान में रखते।